Hi hello friend, welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज मैं लेके आई हूँ paydan का वीडियो। तो paydan के वीडियो मैंने और भी डाले हैं, आप सभी ने उनको बहुत ही पसंद किया, तो उसी के लिए वेरी वेरी थैंक यू. और हाँ, आज भी मैं paydan का वीडियो लेके आई हूँ और paydan इतना सुंदर है, बहुत ही ईजी से बन भी जाएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा दिखने में, अट्रैक्टिव लगेगा, इतना सुंदर बनने वाला है। और ये गारंटेड बता रही हूँ, यदि आप इस तरीके से paydan बना लोगे ना तो आपके घर में कोई भी देखेगा तो एक बार ज़रूर आपसे पूछेगा कि आपने paydan कैसे बनाया, इतना अच्छा paydan बनेगा आपका। तो मेरा वीडियो स्किप मत करिएगा, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगी भी। और यदि आपको कोई समझ में बात ना आए, कुछ भी ना समझ में आए तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगी। तो देखिए मेरा वीडियो। तो देखिए गाइस, मैं paydan बनाने के लिए मैंने लिया एक पैंट का टुकड़ा और उसको मैंने गोल गोल साइज में कट कर लिया है। तो आप किसी बर्तन की सहायता से आप इसको गोल गोल कट कर लीजिए। आप पैंट का टुकड़ा ना लेना चाहो तो कोई जैसे कट्टे आते हैं, चावल के आते हैं, उन्होंने भी सहायता से भी बना सकते हो। तो मैं क्या कर रही हूँ, गोल साइज का पैंट का टुकड़ा लिया था और अब मैं ये देखिए बची हुई कतरन होती है, जैसे सूट की बच जाती है या ब्लाउज के बच जाते हैं पीसे, तो उसके द्वारा आप ये बहुत ही सुंदर सा paydan बना सकते हो। तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं paydan बना रही हूँ कलरफुल वाला। तो कलरफुल वाला कैसे बना रही हूँ, जैसे मैंने ग्रीन वाला कपड़ा लिया है, उसको मैंने गोल गोल सर्कल में कट कर लिए हैं, छोटे छोटे कतरन करके गोल गोल सर्कल में कट कर लिए हैं। और फिर मैं क्या कर रही हूँ, अंगूठे और एक उंगली है, अंगूठे और उंगली की सहायता से इस तरह से प्रेस करके बट लगाते जाएंगे। तो उससे इस तरह से बट लगाएंगे, देख सकते हो आसान, आप देखिए अच्छे से। तो इस तरह से हम बट लगाएंगे अच्छे से, अंगूठा और उंगली से अच्छे से प्रेस करना पड़ेगा जब भी आप ये बट लगा पाओगे, बहुत ही आसानी से लग जाएगा। आप इसको करते रहोगे तो बिल्कुल आपको अच्छे से आ जाएगा। पहले पहले थोड़ी दिक्कत आएगी और फिर बाद में आपको आसानी से होने लग जाएगा, आप फटाफट करते जाओगे फिर देखिएगा। तो इस तरीके से मैं पूरा एक राउंड कंप्लीट कर लूँगी। जो ग्रीन कपड़ा लिया है उसका मैं पूरा एक राउंड कंप्लीट कर लूँगी। तो जैसे आपके पास कपड़ा हो उसके अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, जैसे आपके पास कम कपड़ा हो तो आप जैसे मैं एक राउंड एक कपड़े से कंप्लीट करूँगी, उस तरीके से आप दो तीन कलर्स में भी कंप्लीट कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास एक ही कलर का हो। तो ये एक कलर का मेरे पास था तो मैंने एक राउंड में पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो दूसरा राउंड लेंगे अब। तो दूसरा राउंड में भी मैं दूसरा कपड़ा ले रही हूँ, दूसरे कलर का ले रही हूँ, तो मैं उससे कंप्लीट करूँगी। तो ये मेरे पास देखिए सिल्क वाला कपड़ा है, आप चाहो तो कॉटन वाला ले लीजिए, उससे और भी इजी हो जाता है। सिल्क वाले से थोड़ा इजी इतना नहीं हो पाता है, तो मैं कर रही हूँ। यदि आपके पास कॉटन वाले कपड़े हो तो और भी ज़्यादा ईजी से आप ये कर पाओगे। तो जैसे हम सूट सिलवाते हैं या ब्लाउज़ की पीस पड़े रहते हैं, हम नहीं सिलवाते हैं ब्लाउज़ को, तो उनको इस तरीके से आप काम ले सकते हो, बहुत ही सुंदर सुंदर paydan बना सकते हो। तो बहुत ही इजी से बना बन जाएगा, बहुत ज़्यादा कोई कठिन काम नहीं है। जैसे हम एक अंगुली और अंगूठे की सहायता से अच्छे से प्रेस करेंगे, इस तरह से प्रेस करके इस तरह से घुमाते जाएंगे, बट लगाएंगे तो अच्छे से आसानी से लग जाएगा और इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो बहुत ही आसान तरीका है, कोई ज़्यादा कठिन नहीं है। दिखने में ऐसा लग रहा है कि ये देखिए कित कैसे बनाया होगा, पर आप इसका तरीका देख लोगे ना तो आप भी बहुत ही ईजी से बना लोगे, इतना कोई कठिन नहीं है, बिल्कुल भी कठिन नहीं है। तो इस तरीके से आप बना सकते हो। तो ये मैं दूसरा कलर लिया है, उसको भी मैं क्या करूँगी एक राउंड में कंप्लीट कर लूँगी, क्योंकि मेरे पास इतना कपड़ा है तो मैं एक राउंड में एक कलर में इसको कंप्लीट कर लूँगी। आपके पास कपड़ा इतना ना हो तो मैं दोबारा से बता रही हूँ, आप दो तीन कलर में भी कंप्लीट कर सकते हो, उससे भी बहुत ही सुंदर बनता है। और यदि आप दो तीन ही कप, कलर में कपड़ा ले रहे हो तो दो तीन कलर में भी आप एक paydan को पूरा कंप्लीट कर सकते हो। तो ये देखिए मेरा पूरा एक राउंड कंप्लीट, सेकंड राउंड भी कंप्लीट हो गया है। तो मैं इसको पूरा कंप्लीट कर रही हूँ। तो ये मेरा सेकंड राउंड बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। तो अब मैं थर्ड राउंड लूँगी, उसमें बताऊँगी आपको। तो ये बहुत ही इजी सा तरीका है, आप तीन कलर भी लेके और डिजाइन में देखना जैसे करना चाहते हो तो तीन कलर में भी बहुत इजी से बन जाता है। मैं ये कलरफुल वाला doormat बना रही हूँ, तो थर्ड वाला मैं जो बना रही हूँ उसमें क्या करूँगी मैं, मेरे पास इतना कपड़ा नहीं है तो मैं क्या करूँगी आधा आधा लूँगी, आधा इस कपड़े से इस कलर से बनाऊँगी और आधा मैं दूसरे कलर से बनाऊँगी। तो इस तरीके से कर लीजिए। तो मैं क्या करूँगी ये आधा आधा लेके दो कलर में मैं इस राउंड को, थर्ड राउंड को कंप्लीट करूँगी और फिर बाद में दोबारा से एक कलर से पूरा एक ही कलर से मैं कंप्लीट करूँगी। तो उससे वो बहुत ही सुंदर उभर के आएगी इसकी डिज़ाइन। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने इस कलर में पूरा आधा राउंड कंप्लीट कर लिया है, आधा रह गया है। तो आधा राउंड कंप्लीट करने के लिए मैं लूँगी दूसरा कपड़ा। तो ये देखिए येलो कलर का कपड़ा ले लिया मैंने। तो इससे भी इसी तरीके से हम उंगली और अंगूठे से की सहायता से प्रेस करेंगे। तो ये उंगली और अंगूठे की सहायता से ये प्रेस हो पाएगा, जिससे बट लग पाएगा। तो मैं अच्छे से प्रेस करेंगे जब भी इसका बट लग पाएगा, नहीं नहीं लग पाएगा। तो आप इसको करते रहोगे तो आपकी बिल्कुल हैबिट में पड़ जाएगी और आप झटपट से कर लोगे, फटाफट हो जाएगा आपका। तो मैं क्या कर रही हूँ, ये कतरने मैंने गोल गोल साइज में कट किए हैं, आप चाहो तो स्क्वायर साइज में भी कट करके बना सकते हो।
मैंने गोल गोल साइज़ में कट करके बनाई है। तो मैं ये इस तरह से कर रही हूँ। तो ये सिल्क वाला कपड़ा है मेरे पास इस टाइम, तो मैं सिल्क वाले से बना रही हूँ। आपके पास कॉटन का हो तो और भी ईजी हो जाता है इससे। तो कॉटन का कपड़ा हो तो कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, यदि आपके पास सिल्क वाला हो तो सिल्क का ले लीजिए। पर सिल्क के कपड़े से क्या है कि बिल्कुल न्यू दिखता है और थोड़ी चमक दिखती है। तो इस तरीके से हम जो doormat बनाते हैं उसमें क्या है, जैसे हम पूजा पाठ में आसन के रूप में भी काम ले सकते हैं, तो बहुत ही सुंदर भी दिखता है और अच्छा भी लगता है हमें। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, जो फोर्थ लाइन ले रही हूँ वो पूरी रेड कलर में, पूरी एक राउंड ए रेड कलर में ही लूँगी। तो इस तरीके से आप पूरा paydan बनाइए। जैसे कम कपड़ा हो तो उसको बीच राउंड में ले लीजिए, और यदि एक कपड़ा पूरे राउंड में आ जाए तो इस तरीके से देख सकते हो मैंने कई कपड़े दो तीन राउंड, दो तीन कलर में एक राउंड कंप्लीट किया है और एक राउंड एक कलर में भी कंप्लीट कर लिया है। तो उससे कवर हो जाएगा, दिखेगा भी नहीं हो और हमारा paydan बहुत ही कलरफुल दिखेगा। तो अब मैं इसी तरीके से बना रही हूँ। तो पूरा doormat आपको इस तरीके से बना लेना है, बहुत ही ईजी होता है। तो मैंने और भी doormat के वीडियो बनाया है तो उन्होंने आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया। यदि आपने नहीं देखा हो तो मैं उनके लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। बहुत ही इजी तरीके से मैंने बनाना बताया है। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए, यदि आपको और डिज़ाइन में चाहिए तो मैं और डिज़ाइन में भी बना के बता दूँगी, आप कमेंट करके बोल दीजिएगा। और भी बहुत ही अच्छी अच्छी सुंदर सुंदर डिज़ाइन होती है इसी में। तो मैंने ये देखिए इतना कंप्लीट कर लिया है, अब थोड़ा बहुत बचा है तो उसको भी हम इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए लास्ट का मैंने दो कलर में किया, फिर एक कलर में किया, फिर कलरफुल कलर में कर दिया। तो इस तरीके से कर लेंगे। जिस जिस जो कपड़ा कम पड़ जाए उसको एक दो तीन राउंड, दो तीन कलर में एक राउंड कंप्लीट कर दीजिए। यदि ज़्यादा हो तो जैसे एक राउंड या दो राउंड में कंप्लीट कर लीजिए। तो ये बन गया है। अब हम क्या कर रहे हैं, एक चौकोर साइज का मैंने कपड़ा लिया है और इस तरह से फोल्ड करके और इसको सिल देंगे आसानी से। तो ये बहुत ही इजी से बन जाता है, कोई ज़्यादा कठिन काम नहीं है। दिखता बहुत ही सुंदर है, पर थोड़ी मेहनत तो लगेगी। जैसे हम ऐसे टाइम वेस्ट कर देते हैं, उसकी जगह आप जब भी टाइम मिले तो इसको टाइम दीजिए और आपका फटाफट से बन जाएगा। और आपके घर में जो भी आएगा वो देख के ज़रूर आपसे पूछेगा कि आपने ये paydan किस तरह से बनाया है। बहुत ही सुंदर दिख रहा है और बहुत ही कलरफुल मैंने paydan बनाया है। और यदि आपको और भी डिज़ाइन में paydan बनाने के तरीके चाहिए तो मैं वो paydan के तरीके भी यदि वीडियो भी ले आऊँगी, आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे जब भी मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल पाएंगे, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और हाँ, जाते जाते मेरे वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे अच्छे वीडियो के साथ मिलेंगे, और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye friend.